नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Lalit Kumar Gangele अपने चैनल के एक और वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। और दोस्तों आज का जो वीडियो है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है और इस वीडियो की जो रिक्वेस्ट करी है मुझे मेरे कमेंट सेक्शन में एक वीडियो के आगे मिस्टर SS Bimra जी ने करी है और वो pancreatitis के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं। उसका मेन कारण है कि उनको पिछले कई बहुत लंबे क्रॉनिक समय से वो खुद pancreatitis जैसी बीमारी से सफ़र कर रहे हैं। तो दोस्तों इसलिए ये जो वीडियो है हम आज बना रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं जो कि है pancreatitis के बारे में। pancreatitis को समझने के लिए दोस्तों हमको थोड़ा सा दूसरी स्क्रीन पे हम चलेंगे और पहले हम समझने की कोशिश करेंगे कि पेनक्रियास क्या होता है। पेनक्रियास बेसिकली सरल शब्दों में समझें तो ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम का पार्ट होता है जो हमारा गैस्ट्रो हेपेटिक एपरेटस होता है। गैस्ट्रो मतलब स्टमक, हेपेटिक मतलब लीवर, तो पेट और लीवर यही बेसिकली डाइजेस्टिव ट्रैक के सबसे दो इम्पॉर्टेंट पार्ट होते हैं। तो इसलिए सिस्टम को, पूरे डाइजेस्टिव सिस्टम को हम बोलते हैं गैस्ट्रो हेपेटिक एपरेटस, और जो पेनक्रियास होता है वो इसी गैस्ट्रो हेपेटिक एपरेटस का पार्ट होता है। आप देखेंगे लीवर है, ये हमारा स्टमक है, जो धुंधला सा आपको दिख रहा है ना, ये हमारा स्टमक है। और हमारे स्टमक के पीछे ये हमारा स्टमक है, स्टमक से ये डिओडिनम चालू हुई, मतलब स्टमक ख़त्म और स्मॉल इंटेस्टाइन चालू होती है। स्मॉल इंटेस्टाइन का पहला जो पार्ट है उसको हम बोलते हैं डिओडिनम। तो ये डिओडिनम जो होता है सी शेप होता है और इस सी शेप के बीच में जो एक ये ग्रंथि है इसको हम बोलते हैं पेनक्रियास। तो दोस्तों ये होता है हमारा पेनक्रियास। पेनक्रियास हमारी सबसे मुख्य डाइजेस्टिव ग्लैंड भी आप बोल सकते हो, क्योंकि पेनक्रियास बनाता है अमाइलेस, लाइपेस और प्रोटीएस, तीन एंजाइम, और ये तीनों एंजाइम रेस्पेक्टिवली कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट को पचाने में मदद करते हैं। तो आप ये मोटे तौर पे कह सकते हैं कि जो पेनक्रियास है, ये पेनक्रियास बेसिकली क्या है, ये हमारे डाइजेस्टिव ग्लैंड का, डाइजेस्टिव सिस्टम की सबसे इम्पॉर्टेंट ग्लैंड है। दूसरा इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो पेनक्रियास को लेकर समझने का है कि pancreas is a dual gland. ये ड्वेल ग्लैंड है। हमारी बॉडी के अंदर जब भी ग्लैंड्स की बात होती है तो दो प्रकार की ग्लैंड्स होती हैं, एक होती है एंडोक्राइन ग्लैंड और एक होती है एक्सोक्राइन ग्लैंड। जो एंडोक्राइन ग्लैंड्स होती हैं, एंडोक्राइनोलॉजिस्ट अपन सुनते हैं, ये वो ग्लैंड्स होती हैं जिनके अंदर कोई भी नली नहीं होती। वो जो अपने सिक्रीशंस होते हैं, एंडोक्राइन ग्लैंड्स अपने सिक्रीशन सीधे ब्लड में पोर करती हैं और वो ब्लड के थ्रू ट्रेवल करके टारगेट ऑर्गन पे काम करते हैं। तो this is what is known as the endocrine gland. तो एंडोक्राइन ग्लैंड का एग्जांपल जैसे पैराथायरॉयड ग्लैंड हो गया, थायराइड हो गया, अपनी एड्रीनल ग्लैंड जो किडनी के ऊपर होती है, तो ये सारे एग्जाम्पल हैं एंडोक्राइन। एक्सोक्राइन ग्लैंड कौन सी होती है? वो ग्लैंड जिनके अंदर टारगेट ऑर्गन तक कोई नली, कोई डक्ट जा रही है।
डक्ट मतलब नली, और वो नली जो है इस ग्लैंड के सिक्रीशन को टारगेट ऑर्गन तक पहुंचा रही है। तो what are the exocrine gland के एग्जांपल, जैसे सलाइवरी ग्लैंड होती है कि सलाइवा एक डक्ट के थ्रू हमारे मुंह माउथ की ओपनिंग में खुलता है। Liver is also exocrine gland, liver bile बनाती है, वो बाइल जो है बाइल डक्ट के थ्रू जो होता है वो आंतों में आता है। और जो उसका तीसरा एग्जाम, तो ये जो है basically pancreas basically dual gland है, ये एंडोक्राइन भी है और एक्सोक्राइन भी है। इसका जो एक्सोक्राइन पार्ट होता है वो पेनक्रियाटिक डक्ट के थ्रू ये जो तीन एंजाइम मैंने आपको बताए, अमाइलेस, लाइपेस और प्रोटीएस, ये इनको एक डक्ट के थ्रू आंतों में पहुंचाता है, जिससे कि आंतों में पाया जाने वाला वो खाना जो हम खाते हैं उसका पाचन हो सके। और अपने आप में ये जो है ये एंडोक्राइन ग्लैंड भी है, क्योंकि ये इंसुलिन सिक्रीट करता है। जो पेनक्रियास का वो पार्ट जो इंसुलिन सिक्रीट करता है वो भी इसके अंदर पाया जाता है, और इंसुलिन जो रहता है वो ब्लड के थ्रू ट्रेवल करता है और टारगेट ऑर्गन पे काम करता है। तो इसलिए पेनक्रियास जो है वो ड्वेल ग्लैंड है, इकलौती ऐसी ग्लैंड बॉडी में जो कि ड्वेल वर्क करती है। ये एंडोक्राइन भी है और एक्सोक्राइन भी है। तो दोस्तों हमने ये समझा सरल भाषा में कि what is pancreas. अब हम समझने की कोशिश करेंगे what is pancreatitis. भाई कहीं पे भी आइटिस लगता है किसी भी एक ऑर्गन या फिर पार्ट के नाम के आगे तो वो इन्फेक्शन होता है। तो जो infection of pancreas is known as the pancreatitis. ये कोई बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है समझना कि infection of pancreas is known as the pancreatitis. Okay, अब हम थोड़ा सा इसकी डेफिनेशन और कुछ मैं मोटी मोटी चीज़ें इसके बारे में पढ़ने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना। Overview, pancreas is a long flat pancreatitis is the inflammation of pancreas. अब pancreas क्या है मैं आपको बता चुका हूँ, is a long flat gland that sit tucked behind the stomach, stomach के पीछे होती है इन the upper abdomen में। The pancreas produce the enzyme that help in the digestion, ये एंजाइम प्रोड्यूस करता है प्लस हार्मोन्स करता है जो कि बॉडी का रेगुलेट करता है शुगर मैकेनिज्म को। तो इसलिए ड्वेल ग्लैंड हो गई कि अपने ये एक्सोजीनस, एक्सो मतलब एक्सो एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन ग्लैंड है। तो ये एक्सोक्राइनस पार्ट से ये सिक्रीट करता है उन एंजाइम्स को जो खाना पचाते हैं, और अपने एंडोक्राइनोलॉजिकल पार्ट से ये सिक्रीट करता है इंसुलिन हार्मोन जो कि क्या करता है, ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करने का काम करता है। Pancreatitis can occur in the two forms, एक तो एक्यूट पैनक्रिएटाइटिस हो सकता है और क्रॉनिक हो सकता है, है ना। Means it appear suddenly and last for days, और pancreatitis can occur as the chronic pancreatitis which is pancreatitis that occur over many year.
ये बात समझने की है। एक तो एक्यूट हो सकता है कि कोई भी XYZ कारण से आपको यकायक हुआ और आपको कुछ दिन रहेगा ये, और ये कुछ दिन रहने के बाद इसका फेट बहुत बुरा है, ये बहुत चिंताजनक बीमारी है कि अगर ये कुछ दिन रहेगा तो ये हो सकता है पेशेंट को मार दे या फिर वो अपने आप रिजॉल्व हो जाए, अगर उसके जिस कारण से हुआ था तो ये कई बार ऑटोमेटिकली रिजॉल्व भी हो जाता है, ठीक है। क्रॉनिक मतलब ये कई सालों तक, इसके क्रॉनिक कैसे होता है ये थोड़ा समझने का बात है। अब हम आते हैं, वो सब आगे समझेंगे। इसके सिम्टम क्या है, sign and symptom of pancreatitis. Acute के अलग होते हैं, क्रॉनिक के अलग होते हैं। What are the acute के सिम्टम? अपर एब्डोमिनल पेन, ये अपर एब्डोमेन क्योंकि इसकी लोकेशन यहीं कहीं है ना, तो ये अपर एब्डोमिनल पेन होगा। Abdominal pain that radiate to the back, ये जो पेन है एब्डोमेन का पेन पीछे की तरफ, बैक की तरफ रेडिएट होगा। Abdominal pain that feel worse after eating, ऐसा एब्डोमिनल पेन जो कि हमको खाने के बाद सबसे ज़्यादा वर्स लगे, फीवर आएगा, रैपिड पल्स होगी, नौशिया, वॉमिटिंग एंड टेंडरनेस। मोटे तौर पे देखेंगे तो आपको pancreatitis के सिम्टम काफ़ी कुछ गॉल ब्लैडर के अंदर स्टोन या कोलेसिस्टाइटिस से मिलते जुलते हैं, कि जो गॉल स्टोन या कोलेसिस्टाइटिस मतलब इन्फ्लेमेशन ऑफ गॉल ब्लैडर जो होता है उसके सिम्टम और pancreatitis के सिम्टम काफ़ी हद तक हूबहू होते हैं, है ना। और उसके बाद जो है क्रॉनिक के सिम्टम क्या है? क्रॉनिक pancreatitis के साइन एंड सिम्टम है सिर्फ अपर एब्डोमिनल पेन, पहली चीज़, वेट लॉस होना बिना कोई एफर्ट करे, वजन कम होता जाएगा, और ऑयली स्लाइमी स्टूल जिसको बोलते हैं स्टेटोरिया, सिर्फ ये तीन सिम्टम आएंगे आपको क्रॉनिक pancreatitis के, ठीक है ना। अब इसका कॉज क्या है? कॉज समझना देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको बाकी सब समझ में आ जाएगा, जनरली जनता बता देगी यूट्यूब वीडियो में, पर कॉज नहीं, आपको बहुत कम लोगों को कॉज पता है इसका। Pancreatitis occurs when the digestive enzyme become activated while still in pancreas। इतना सिंपल सा कारण है कि हमने आपको क्या बताया कि जो एक्सोक्राइन पार्ट होता है पेनक्रियाज का, जो एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन, ये डुअल ग्लैंड है, दोनों प्रकार के ग्लैंड है ये एक के अंदर ही। तो जो एक्सोक्राइन पार्ट होता है जो सिक्रीट करता है अमाइलेस जो कि पचाता है कार्बोहाइड्रेट को, लाइपेस जो कि पचाता है लिपिड को, और प्रोटीएस जो कि पचाता है प्रोटीन को। तो कायदे से क्या होता है कि ये इनएक्टिवेटेड फॉर्म में पड़े रहते हैं। कहाँ पे इनका सिक्रीशन होता है? पेनक्रियाज के अंदर। और जब इसको डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर जब ये डिओडिनम वाले के पार्ट में उड़ेला जाता है, तभी कुछ ऐसे फैक्टर्स आते हैं जो इसको एक्टिवेट करते हैं, और एक्टिवेट करने के बाद ये कोई चीज़ को पचाने के योग्य होता है। पर जब वही एक्टिवेशन किसी भी त्रुटिवश, किसी भी कारण, किसी भी फॉल्स कारण के कारण जब वही एक्टिवेशन इन सारे एंजाइम्स का हो जाएगा, जब पेनक्रियाज के अंदर ही हैं सारे एंजाइम्स, तो उसको क्या कहेंगे, वो कारण होता है पेनक्रियाज में इन्फ्लेमेशन होने का। और इसी वजह से irritating the cells of your pancreas and causing inflammation. ये लाइन एक बार और पढ़ते हैं। Pancreatitis occurs when the digestive enzyme become activated while still in the pancreas. वो अभी भी पेनक्रियास में है और वो पेनक्रियास में होने की वजह से वो एक्टिवेट हो गए हैं और इरिटेट कर रहे हैं सेल्स को of your pancreas and causing the inflammation. इतनी सिंपल सी बात है। Condition that leads to the pancreatitis, ऐसी कौन सी कंडीशंस हैं जो pancreatitis को पैदा कर सकती हैं? कंडीशन एब्डोमिनल सर्जरी देखा गया जनरली कुछ सर्जरीज के बाद ऐसा एक्टिवेट हो जाता है ये। अल्कोहलिज्म, कुछ दवाएं, certain medication, cystic fibrosis, gall stone, high calcium level in the blood, बहुत ज़्यादा कैल्शियम का लेवल जब बढ़ता है, जैसे कि हाइपर पैराथायराइडिज्म में होता है तब ये होता है। High triglyceride level in the blood मतलब hyper triglyceridemia, infection, injury to the abdomen, obesity and pancreatic cancer. ये ऐसे कुछ फैक्टर्स हैं जिनके कारण pancreatitis जो होता है वो ट्रिगर हो सकता है, वो एक्टिवेट हो सकता है। एक और चीज़ यहाँ पे कुछ आपको फैक्टर्स देखने पड़ेंगे जो इसके लिए रिस्क फैक्टर है, मतलब अगर ये फैक्टर बंदे के साथ हैं तो मे बी पॉसिबल उसको pancreatitis भविष्य में हो सकता है। एक्सेसिव अल्कोहल कंजम्पशन, पर वो ज़रूरत से ज़्यादा अल्कोहल का कंजम्पशन करना, cigarette smoking, obesity and familial history. अगर मैं फैमिलियल हिस्ट्री को हटा दूं तो आप देखोगे कि ये तीन कारण बहुत फ्रिक्वेंटली एक ही बंदे में देखने को मिलते हैं। वो मोटा होता है जनरली, वो अल्कोहल का कंजम्पशन करता है और वो सिगरेट स्मोकिंग भी करता है, है ना। तो this is what is known as pancreatitis, ठीक है ना। तो अब मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सबको समझ में आया है कि what is pancreatitis. बस मेरे को एक सेकंड दीजिएगा, एक सेकंड दूंगा बस मैं।
तो दोस्तों, हमने अभी देखा कि पैनक्रियाज क्या होता है, इसका काम क्या होता है, ये कहाँ पे होता है, pancreatitis क्या हो सकता है, कितने टाइप का होता है, इसके साथ क्या रिस्क फैक्टर्स होते हैं जो इसके होने के चांस को बढ़ाते हैं, इसके होने का कारण क्या है, ये सब बातें हमने जानी। अब हम जानेंगे कि इसका ट्रीटमेंट क्या है। Basically what the treatment should person get whenever he has affected from the pancreatitis. ठीक है, अब ये देखिए शुद्ध क्लिनिकल ज्ञान है, इसके पीछे ये कहीं पे लिखा नहीं है, बहुत कम जगह लिखा है। The two most important medicine, I would suggest three most important medicine है ना, जो pancreatitis के ऊपर एक पर्सन को लेना चाहिए। The first one is Kali iod, Kali iod 30 potency में 4-4 गोली दिन भर में 3 बार। The second one is Spongia tosta, Spongia tosta 30, 4-4 गोली दिन भर में 3 बार। And the last one is phosphorus 30, phosphorus 30, 4-4 गोली दिन भर में 3 बार। जी हाँ, 3 दवाएं हैं। ये तीनों दवाएं आपको 5-5 मिनट के गैप से दिन भर में 3 बार इनका सेवन करना है और ये आपको कई महीने तक करना है, ठीक है ना। और ये करने के बाद आपके pancreatitis की स्थिति में वेदर it is acute और क्रॉनिक, I would challenge कि आपको ज़मीन आसमान का फ़र्क दिखेगा। बट आफ्टर क्योर, मतलब इसके ठीक हो जाने के बाद भी जितने भी ये रिस्क फैक्टर्स इस वीडियो में बताए गए हैं, जितने भी कारण इसके होने के बताए गए हैं, अगर आपकी दिनचर्या में, आपकी लाइफ स्टाइल में कोई चीज़ उसके अंदर इनकॉर्पोरेट करती है जो आप करते हैं, तो you should skip those things immediately. तो दोस्तों, ये था एक छोटा सा वीडियो pancreatitis के बारे में। उम्मीद है आप सबको पसंद आया होगा। बहुत जल्द अगले वीडियो में मुलाकात होती है, तब तक के लिए नमस्कार।